सब्सक्राइब कीजिए technical yaar YouTube चैनल को, बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, ये बात है आज से चार पाँच साल पहले की, जब हमने अपना account state bank of india में खुलवाए थे। उस टाइम में बस हमें अपना आधार कार्ड देना होता था और हमारा जो अकाउंट है वो ओपन हो जाता था। अकाउंट चाहे सेविंग हो या करंट हो, ये तुरंत ही खुल जाता था। तो उस टाइम में हमने अपना अकाउंट तो खुलवा लिया और उसमें जो है मोबाइल नंबर लिंक नहीं करवाया था, क्योंकि उस टाइम में जो है मोबाइल नंबर को हम सब उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं देते थे। लेकिन आज के समय में जब मोबाइल नंबर लिंक ना हो अकाउंट से तो यार मज़ा नहीं आता, क्योंकि हमें हर वक्त जानकारी चाहिए होता था कि हमारे अकाउंट में कब पैसे आया, कितना पैसा निकला, मतलब कि हमें तुरंत ही जानकारी चाहिए। होता ये है जब भी कहीं से मुझे पैसे मिलता है तो यार अभी के टाइम में मुझे जो है मैसेज नहीं मिल पाता, क्योंकि बैंक से जो है मोबाइल नंबर लिंक नहीं है। सो गाइस, अगर आप अपने बैंक अकाउंट में मोबाइल नंबर लिंक करवाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। इसका जो प्रोसेस है मैं आप सभी को बताऊंगा। अगर आप जुड़वाना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखना। हंड्रेड परसेंट जो रियल तरीका है वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो यहाँ पर अगर आप YouTube पर आते हो, सर्च करते हो कि state bank of india में मोबाइल नंबर को कैसे हम रजिस्ट्रेशन कराएंगे, तो काफ़ी सारे वीडियोस आपको देखने के लिए मिल जाएंगे जिनमें आपको ये प्रूफ करते हैं कि आप घर बैठे कर सकते हैं। लेकिन गैस मैं आपको बता दूं, ऐसा कुछ नहीं होता। आप YouTube पर जितने भी वीडियो है सभी के सभी वीडियो को देख लो, पर कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होता है। YouTube पर आप कोई भी वीडियो पर क्लिक नहीं करो, आपका जो समय है वो बर्बाद जा रहा है। ओके, अगर आप अपने बैंक अकाउंट में वाकई में मोबाइल नंबर लिंक करवाना चाहते हैं तो इसका जो तरीका है वो मैं आपको बता रहा हूँ, जो कि जेन्युइन तरीका है, रियल तरीका है और टाइम पास की बात मैं नहीं बोल रहा हूँ। जिनसे आपका काम हो जाए सिर्फ मैं वही बता रहा हूँ। गाइस, हुआ ये कि आज से चार पाँच दिन पहले ही मैंने भी अपना अकाउंट में जो है मोबाइल नंबर लिंक करवाया। तो कैसे करवाया चलिए मैं आपको बताता हूँ। गाइस, मैंने भी काफ़ी सारे वीडियो को YouTube पर देखा, मुझे बस मतलब टाइम पास ही किया सब। बहुत सारे वीडियो को मैंने देखा लेकिन कुछ भी फ़ायदा नहीं हुआ। सो गाइस, बात हुआ लास्ट में ये कि हमने गया वहाँ पे बैंक गए हम, और मैनेजर जो था उनसे मैंने पूछा कि क्या हम ऑनलाइन कर सकते हैं, तो बोला ऐसा नहीं है, आप ऑनलाइन कितना भी ट्राई कर लो पर आप ऑनलाइन कुछ भी नहीं कर सकते हो। इसके लिए आपको ब्रांच जाना ही पड़ेगा, बैंक पे आपको विज़िट करना ही पड़ेगा। सो गाइस, मेरा जो अकाउंट है वो है ग्रामीण बैंक का। तो मैं गया वहाँ पे, ग्रामीण बैंक का जो भी मैनेजर है तो मैं उनके पास गया और उसने मुझे दो घंटा इंतज़ार करवाया और फाइनली उसके बाद जो है उसने मुझे बुलाया और नंबर मांगा। साथ में आप पासबुक या जो भी टीनी कार्ड है वो लेके जाए, वहाँ पे वो देंगे और उसके बाद आपका जो है फिंगर लेंगे और उसके बाद आपसे मोबाइल नंबर पूछेगा। मोबाइल नंबर पूछोगे उसके बाद जो है आ, बताओगे आप उसको अपना मोबाइल नंबर, आपके नंबर पर एक वेरिफिकेशन कोड आएँगे, उस कोड को आप सबमिट करोगे तो तुरंत ही आपको मैसेज आ जाएँगे कि सक्सेसफुली आपका जो नंबर है वो अकाउंट से लिंक हो गया और एसबीआई के तरफ से जो है आपको मैसेज मिल जाएँगे। तो ऐसा होता है। अगर हम बात करें ब्रांच की, ओके, तो ब्रांच में ये होता है, सबसे पहले आपको ब्रांच में जाना होता है, उसके बाद वहाँ पर आपको एक वाइट कागज़ लेना होता है और आप अपने आधार कार्ड का एक फ़ोटो कॉपी और पासबुक का एक फ़ोटो कॉपी और आधार कार्ड के नीचे में जो झेरॉक्स है उसके नीचे में आपको अपना मोबाइल नंबर जो है लिखना होता है, जिस मोबाइल नंबर को जोड़ना हो जोड़ोगे आप। और वाइट कागज़ पर आपको एक एप्लीकेशन तैयार करना होता है बैंक बैंक मैनेजर को। ओके, वहाँ पर आपको अपना लिखना होता है कि मेरा नाम ये कुमार है और मैं आपका जो है बैंक का एक ग्राहक हूँ, मुझे अपने बैंक में अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर करना है, ठीक ना। तो ये जो है सबमिट आपको करना है एक फॉर्म और उसके बाद जो है जब आप जमा करोगे स्टेपलर मार के तो मिनिमम जो है सात देश के अंदर जो है आ, सात मतलब दिनों के अंदर जो है आपका मोबाइल नंबर जो है जोड़ देंगे वो। आ, तो वहाँ पे मतलब कि ब्रांच वाले केस में आपको ओटीपी नहीं लगेंगे, वो मतलब ये कर देते हैं, उनके पास ऐसा सिस्टम है। लेकिन जब आप यहाँ से करवाते हो ग्रामीण बैंक से तो वहाँ पे आपको तुरंत ही कर देते हैं। सो गाइस, मैंने आप सभी को बता दिया जो रियल तरीका है। आप वीडियो को YouTube पर नहीं देखो, कुछ भी नहीं छेड़ो, ब्रांच जाओ, जुड़वा के आओ, फालतू की बात मत सोचो। सो गाइस, वीडियो कैसा लगा आप हमें नीचे में कमेंट करें। अगर आपके मन में कोई भी सुझाव है या, या फिर सवाल है तो वो आप मुझे बताएं। चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.